आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज शाम वैश्विक निवेश गोलमेज सम्मेलन की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से अध्यक्षता करेंगे। सम्मेलन का आयोजन वित्त मंत्रालय और राष्ट्रीय निवेश और आधारभूत अवसंरचना कोष ने किया है। ये वैश्विक संस्थागत निवेशकों, भारतीय व्यापार प्रमुखों, भारत सरकार तथा वित्त बाजार संचालकों के बीच विशिष्ट संवाद का मंच है। केंद्रीय वित्त मंत्री, वित्त राज्य मंत्री, भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर इस सम्मेलन में भाग लेंगे। मध्यप्रदेश हाईकोर्ट ने स्कूल फीस को लेकर चल रहे मामले में अभिभावकों को बड़ी राहत दी है। अपने तेरह पन्ने के फैसले में अदालत ने कोरोना संक्रमण खत्म होने तक निजी स्कूलों को केवल ट्यूशन फीस लेने की अनुमति दी है। अदालत का कहना है कि निजी स्कूल बाद में कोई अरियर्स भी नहीं ले सकेंगे। अदालत ने अपने एक सितंबर के फैसले को बरकरार रखते हुए कहा है कि किसी भी स्थिति में बच्चों को गुणात्मक शिक्षा से वंचित नहीं किया जा सकता। फीस बढ़ाने के संबंध में अदालत ने कहा कि यह फैसला सरकार लेगी। प्रदेश की 28 विधानसभा सीटों पर हुए उपचुनाव की मतगणना 10 नवंबर को होगी। मतगणना से जुड़े कर्मचारियों को प्रशिक्षण देने का काम शुरू हो गया है। मुरैना में मतगणना की तैयारियाँ शुरू हो चुकी हैं। इसके लिए आज मतगणना कर्मियों को प्रशिक्षण दिया जा रहा है। आगरमालवा जिले की आगर विधानसभा में हुए उपचुनाव की मतगणना की तैयारियों के लिए आज कलेक्ट्रेट में एक बैठक आयोजित की गई है। वहीं छतरपुर के विधानसभा क्षेत्र बड़ा मलहरा में हुए उपचुनाव के बाद सभी ईवीएम और वीवीपैट मशीनों को स्ट्रांग रूम में रखा गया है। यहां भी मतगणना की तैयारियाँ जारी हैं। प्रदेश में अब तक 30 लाख से अधिक कोरोना के परीक्षण किए गए हैं, जबकि पिछले 24 घंटों में संक्रमण के महज 700 नए मामले सामने आए हैं। अच्छी बात यह है कि बीते कई दिनों से राज्य में ठीक होने वाले मरीजों की संख्या संक्रमित व्यक्तियों की संख्या से अधिक है। सिवनी में दो नए मामले सामने आए हैं, वहीं दस मरीज स्वस्थ हुए हैं। जबलपुर में आज कोरोना संक्रमण से मुक्त होने वाले उनचास लोगों को अस्पतालों से डिस्चार्ज किया गया। वहीं पिछले 24 घंटों में कोरोना संक्रमण के 30 नए मरीज सामने आए हैं। प्रदेश में किसानों को सिंचाई के लिए भरपूर बिजली प्रदाय करने और बिजली की बचत के उद्देश्य से फ्लेक्सी प्लान लागू किया जाएगा। इस योजना के लागू होने से एक तरफ किसानों को उनकी सुविधा अनुसार भरपूर बिजली मिलती रहेगी, वहीं प्रतिदिन लगभग डेढ़ हजार मेगावाट बिजली बचेगी, जिससे प्रतिदिन लगभग एक करोड़ रुपए की बचत होगी। इस योजना के अंतर्गत प्रतिदिन बिजली की अधिकतम मांग सोलह हजार मेगावाट से घटकर चौदह हजार सात सौ छियासठ मेगावाट हो जाना अपेक्षित है। बिजली की मांग घटने से किसानों को अतिरिक्त बिजली दी जा सकेगी और अन्य राज्यों को बिजली बेची भी जा सकेगी।
राज्य शासन द्वारा मिलेट और मोटा अनाज फसलों जैसे कोदो, कुटकी, ज्वार, बाजरा एवं जौ को बढ़ावा देने, प्रोसेसिंग और विपणन के लिए बनाए गए राज्य मिलेट एवं जैविक मिशन की सहायता के लिए उच्च स्तरीय समिति का गठन किया गया है। इसका उद्देश्य किसानों को जागरूक और प्रशिक्षित करना, मिलेट और मोटा अनाज फसलों की उन्नत किस्मों के बीज की व्यवस्था, मिलेट और मोटा अनाज फसलों के उत्पादन और उत्पादकता को बढ़ावा, प्रोसेसिंग व्यवस्था को बेहतर करने तथा मिलेट और मोटा अनाज की ब्रांडिंग करने जैसे विषय शामिल किए गए हैं। केंद्रीय खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण द्वारा क्लीन स्ट्रीट फूड हब योजना संचालित की जा रही है। इसके अंतर्गत स्ट्रीट फूड विक्रय क्षेत्रों को प्रमाणित किया जाता है। योजना में इंदौर स्थित छप्पन दुकान क्षेत्र को प्रमाणित किया गया है। इसी प्रकार भोपाल की शाहपुरा झील और उज्जैन के घंटाघर चौपाटी क्षेत्र में इस योजना पर काम चल रहा है और इन क्षेत्रों को भी जल्द ही ये दर्जा मिलने की संभावना है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अर्जुन सिंह की जयंती पर आज प्रदेश कांग्रेस कार्यालय में पुष्पांजलि कार्यक्रम आयोजित किया गया। टीकमगढ़ जिले में उद्यानिकी फसलों का रकबा बढ़ाने के लिए कृषि विभाग के अधिकारी किसानों को प्रेरित करेंगे और रतलाम में बांछड़ा समाज के युवाओं को निःशुल्क शिक्षण और रोजगार दिलाने के लिए शिविर का आयोजन किया गया। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। बुलेटिन के अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।